आज हमारा कम्प्यूटर का इंटरमेडिट पार्टी होगा लेक्चर 3 है इससे पहले प्रीविएस दो लेक्चर्स के अंदर हम लोगों ने डिस्कास किया था कि इस कोर्स के अंदर हमने क्या पढ़ना है हमने paper pattern को डिस्कस किया और उसके इलाबा हमने थोड़ा सा introduction देखा था कि programming languages क्या है और हमने इस पोर्स के अंदर किन चीज़ों को cover up करना है आज हम proper जो है अपने text को start करते हैं आज सबसे पहले हमने दो चीज़ों को discuss करना है programming language की basic दो categories एक high level language जो आपको इस तरफ नज़र आ रही होगी और दूसरी low level language जो आपको मेरे left side पे नज़र आ रही होगी programming language क्या चीज़ है previous lecture में हमने डिस्कस किया था programming language क्या है computer को instructions देने के लिए जो languages या जो set of rules इस्तमाल किये जाते हैं उन्हें हम programming language कहते है programming language आपके पास दो categories में है high level और low level इनकी division इस तरह से की गई है कि कुछ languages जो है जो एक category है वो हमारे लिए यानि कि इनसानों के लिए समझना मिश्किल है लेकिन computer या machine उनको as it is नहीं समझ सकती जबकि जो दूसरी category बिनाई गई है उसमें वो languages आजाती है जिनके computer के लिए समझना easy है लेकिन इनसान के लिए समझना easy नहीं है इनसान को उसके समझने के लिए काफी ज़्यादा effort करनी पड़ती है तो सबसे पहले हम high level languages की बात करते है high level languages are those languages which are close to human language and far from machine language अब high level languages कौन सी है यह वो languages है जो human language के पास है लेकिन machine language से बहुत दूर है अब human language का तो हमें पता है कि जिस language में हम और आप बात करते हैं कुछ machine language कौन सी है machine की language होती है zero और one की यानि कि binary form में machine को आपको कोई भी instruction देनी पड़ती है तो वो आपको zero one की form में देनी पड़ती है या फिर आपको कोई ऐसा mechanism यूज करना पड़ता है जो आप से आपकी language में instructions ले और उसे convert कर दे machine language में ताके computer उसे समझ सके और उस instruction पे काम कर सके आपके बस high level language की बहुत सारी examples आजाती है जिसमें C, C++, C sharp, Java, Fordran हमने definition में तो यह बात कर ली कि इन languages को computer के लिए समझना असान नहीं है बिल्कुल भी हमारे लिए समझना असान है क्यूं? इस language के अंदर जो आप instructions लिखते हो वो कुछ इस तरह से लिखी होती है जैसे कि English की statements होती है English के words होते है जिनको आप काफी easily समझ सकते है यहाँ पर हमें चार examples लिखी हैं बलके पांच है C, C++, C sharp, Java, Fordran इसके इलावा कि आपके बहुत सारी दसके Pascal है, Kobol है, Python है बहुत सारी languages आजाती है तो हम बात कर रहे थे कि अब computer किस तरह समझते है हम किसी high-level language में code लिखते है और वो compiler को दे जाते है compiler एक ऐसा program है जो हमसे high-level language का code लेता है और उसे convert कर देता है machine language के अंदर अब इसे convert किया कि जाता है इसे convert इसलिए किया जाता है क्यूंकि जो आपका computer है वो तो सिरफ machine language समझता है तो compiler गया करता है आप से instructions लेता है उसे convert करता है machine language में और computer को दे देता है ताके उसे समझ सके अब चलते हैं low-level languages की तरफ low-level languages are those languages that are close to machine language and far from human language मतलब क्या हुआ कि ये ऐसी languages है जो कि इनसान की language से बहुत दूर है लेकिन machine की बहुत पास है इस तरह की language में जो भी code लिखे जाते है computer के लिए उन्हें समझना बहुत असान होता है क्यों? क्यूंकि ये code और जीरो वन की फॉर्म में या assembly की फॉर्म में लिखे जाते है low-level language को further दो कर्टेगरीज के दे डिवाइड भी आई है assembly language और machine language ये दो कर्टेगरीज हैं आपके पास machine language तो pure machine code होता है जो के binary form में होता है यानि के pure zero one की form के अंदर जो code है इस code को बिलकुल आपको convert नहीं करना पड़ता ये as it is computer के उपर चल जाता है जबके assembly language assembly language का code to some extent हमारी human की language से मिलता जोता है और to some extent machine की language से मिलता जोता है इसके अंदर कुछ English जैसे words यूज की जाते हैं जिने निमोनिक्स कहा जाता है अब assembly language ये भी as it is computer के उपर रन नहीं होते है assembly language को भी convert करना पड़ता है पहले machine language के अंदर अब assembly language को convert करने के लिए जो programs आप यूज करते हो उन्हें हम कहते हैं assemblers assemblers क्या करते हैं हमसे assembly language में लिखा हुआ code लेते हैं और उसे convert कर जाते हैं machine language के अंदर ताके machine उसे समझ सके फिर आज आती है दूसरी के टिवी machine language जो के pure machine code है zero और one की form के अंदर पूरा का पूरा code लिखा जाता है और उस code को बिल्कुल भी convert करने की जरूरत नहीं होती अब हम daily life से की example डिसकस कर लेते हैं for example दो लोगों ने आपस में communicate करना है मैंने और आपने हम तब ही आपस में successfully communicate कर सकते हैं जब हम दोनों को same language की समझ आती है और हम उसे लिख सकते हैं या पढ़ सकते हैं otherwise हम communicate नहीं कर सकते for example मैं एक ऐसी language में आपसे बात करूँ जिसकी आपको समझ नहीं आती या आप मुझसे एक ऐसी language में बात करें जिसकी मुझे समझ नहीं आती तो फिर क्या करना पड़ेगा हमें एक translator इस्तमाल करना पड़ेगा जो के क्या करेगा आप से instructions लेके उसे इस form में convert करेगा जिसमें मुझे समझ आ सके और मुझसे instructions लेके उसे इस form में convert करेगा जिसमें आपको समझ आ सके तो हमारे पास जो हमने compiler और assembler की बात की थी वो basically translators दी थे जो के हम से code लेते थे और उसे convert करते थे in such a form that computer can understand तो ये तो था हमारे पास कुछ basic difference high level और low level languages के बाते इससे next lecture में हम compiler, interpreter और assembler को discuss करेंगे अला आपको सुआ है